दोस्तों जल्दी से कर दीजिए वीडियो को लाइक और ये जो लाल वाला बटन है इसको दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में ये बेल आइकन दबा के ऑल पे क्लिक ज़रूर कर दीजिए और यहाँ पे नीचे आके कमेंट बॉक्स में अपने गांव, शहर या राज्य का नाम कमेंट ज़रूर करें।
नमस्कार दोस्तों, फटाफट से जानेंगे कैसा रहेगा देश भर का मौसम, कहां पर होगी भारी बारिश और कहां पर आने वाला है भयंकर भारी आंधी तूफान। तो आज के इस वीडियो में जानेंगे उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, बिहार, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, गुजरात, महाराष्ट्र, केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु, असम, आंध्र प्रदेश, गोवा, पश्चिम बंगाल, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, छत्तीसगढ़, सिक्किम, मेघालय और उड़ीसा का अगले आने वाले 24 से 48 घंटों का मौसम कैसा रहेगा। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक अंत तक जरूर से देखिएगा। और दोस्तों आप भी इन राज्यों में से कहीं पर भी रहते हैं तो मैं कमेंट करके जरूर से बताइएगा और साथ ही इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर से कीजिएगा। तो दोस्तों अगले आने वाले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान बिहार, पूर्वी उत्तर प्रदेश, गंगे पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़ के कुछ हिस्सों, पूर्वोत्तर मध्य प्रदेश, दक्षिणी कोंकण और गोवा सहित तटीय कर्नाटक और केरल के कुछ हिस्सों में मध्यम से भारी बारिश हो सकती है। वहीं मध्य प्रदेश के बाकी बचे हिस्सों सहित तेलंगाना के कुछ हिस्सों, विदर्भ के कुछ हिस्सों, उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में और तेलंगाना के भी कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश के साथ ही एक दो स्थानों पर भारी बारिश होने की पूरी पूरी संभावनाएं जताई गई है। वहीं पश्चिमी हिमालय, पंजाब के कुछ हिस्सों सहित राजस्थान, हरियाणा के कुछ हिस्सों, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, दिल्ली, ओडिशा, आंतरिक कर्नाटक और लक्षद्वीप में भी हल्की से मध्यम बारिश संभव है। वहीं तमिलनाडु, रायलसीमा और अंडमान व निकोबार द्वीप समूह में भी हल्की बारिश की पूरी पूरी संभावनाएं व्यक्त की गई है। इसके अलावा बात करें कि बीते 24 घंटों का मौसम जो है कैसा रहा, संपूर्ण भारत का कहां पर बारिश हुई और कहां पर आंधी तूफान आया। तो दोस्तों पिछले 24 घंटों के दौरान केरल, तटीय कर्नाटक और कोंकण और गोवा में मध्यम से भारी बारिश के साथ ही एक दो स्थानों पर अति भारी बारिश हुई है। वहीं तेलंगाना, दक्षिण पूर्वी मध्य प्रदेश, पूर्वी उत्तर प्रदेश सहित बिहार के कुछ हिस्सों, पश्चिमी बंगाल, पूर्वोत्तर भारत और हिमाचल प्रदेश में भी हल्की से लेकर मध्यम बारिश के साथ ही एक दो स्थानों पर भारी बारिश हुई। गंगे पश्चिम बंगाल, ओडिशा के कुछ हिस्सों, छत्तीसगढ़, अंडमान व निकोबार द्वीप समूह, बाकी बचे मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों, पूर्वी राजस्थान और हरियाणा के कुछ हिस्सों में भी हल्की से मध्यम बारिश हुई। वहीं मराठवाड़ा, मध्य महाराष्ट्र, लक्षद्वीप, तमिलनाडु, आंध्र कर्नाटक और लक्षद्वीप सहित तटीय आंध्र प्रदेश में भी हल्की बारिश हुई है बीते चौबीस घंटों के दौरान। वहीं बात करें राजस्थान की तो दोस्तों राजस्थान में आंधी व बरसात का असर कल भी जारी रहेगा। मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार आज भी प्रदेश के तकरीबन 22 जिलों में धूल भरी आंधी के साथ ही हल्की व मध्यम दर्जे की बरसात होने की पूरी पूरी संभावनाएं व्यक्त की गई है। इसी दौरान हवाओं की रफ्तार भी 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रहेगी। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार प्री मानसून की ये गतिविधियां प्रदेश में आगे भी आगे आने वाले कुछ दिनों तक जो है जारी रहेगी। वहीं इससे पहले मौसम विभाग ने अलर्ट जारी करके बताया था कि शेखावाटी सहित प्रदेश के ज़्यादातर इलाकों में आंधी व बरसात को दौर बना रहेगा। अंचल के सीकर सहित कई जिलों में रुक रुक कर बरसात व तेज हवाओं का दौर सुबह से ही शुरू हो गया, जो देर रात तक बना रहा। वहीं मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार आज भी पूर्वी राजस्थान के अलवर, भरतपुर, धौलपुर, जयपुर, सीकर, झुंझुनू, करौली, टोंक, बूंदी, कोटा, बारा, झालावाड़, सवाई माधोपुर, चित्तौड़गढ़ तथा पश्चिमी राजस्थान में हनुमानगढ़, गंगानगर, बीकानेर, चूरू, नागौर, जोधपुर, पाली व जैसलमेर जिलों में कहीं कहीं पर मेघ गर्जन व वज्रपात के साथ ही 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाओं के साथ ही धूल भरी आंधी आएगी। वहीं मौसम विभाग के अनुसार आंधी व बरसात का दौर अगले आने वाले कुछ दिनों तक जारी रहेगा। कल भी पूरी राजस्थान के अलवर, भरतपुर, धौलपुर, सीकर, जयपुर, झुंझुनू, करौली, टोंक, बूंदी, कोटा, बारा, झालावाड़, सवाई माधोपुर जिलों में कहीं कहीं पर मेघ गर्जना के साथ ही वज्रपात के साथ ही 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाओं के साथ ही धूल भरी आंधी व बरसात हो सकती है। वहीं जबकि पश्चिमी राजस्थान के हनुमानगढ़, श्री गंगानगर, बीकानेर, चूरू, नागौर, पाली जिलों में कहीं कहीं पर मेघ गर्जन व वज्रपात के साथ ही 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से धूल भरी आंधी के चलने की संभावनाएं व्यक्त की गई है। इसी तरह अगले आने वाले दो से तीन दिनों तक जो है जयपुर, कोटा, करौली, सवाई माधोपुर, टोंक, बूंदी, बारा, झालावाड़, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़, राजसमंद, भीलवाड़ा, उदयपुर व सिरोही जिलों में भी कहीं कहीं पर मेघ गर्जना के साथ ही 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से धूल भरी आंधी तथा पश्चिमी राजस्थान के चूरू व नागौर जिले में धूल भरी आंधी के साथ ही 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाओं व बरसात के आसार जताए गए हैं। वहीं मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार आज अजमेर, कोटा, जयपुर, भरतपुर तथा बीकानेर और कल जो है अजमेर, कोटा, जयपुर व भरतपुर में भी हल्की से लेकर मध्यम दर्जे की बरसात होने का पूरा पूरा पूर्वानुमान जो है जताया गया है। वहीं बात करें दोस्तों उत्तर प्रदेश की, तो दोस्तों मौसम विभाग ने जो है कल पूरी यूपी के कुछ इलाकों में कहीं भारी तो कहीं बहुत ही ज़्यादा भारी बारिश होने की चेतावनी जारी की है, जबकि पश्चिमी अंचलों में कहीं सामान्य तो कहीं गरज चमक के साथ ही हल्की बारिश होने के आसार जताए गए हैं। इसी दौरान 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाओं के साथ ही आंधी भी चल सकती है। वहीं प्रदेश में एक हफ्ते पहले आया दक्षिण पश्चिमी मानसून अभी पूरे राज्य पर मेहरबान नहीं हुआ है। मौसम विभाग ने बताया है कि मौसम की उत्तरी सीमा मेहरीमपुर, बाराबंकी और सहारनपुर से होकर गुजर रही थी। उन्होंने बताया कि पूरी अंचल को अगले दो से तीन दिनों में पूरी तरह अपने दायरे में ले लेगा, जबकि पश्चिमी यूपी के जिलों में मानसून सक्रिय होने में थोड़ा और अधिक समय लगेगा। फिलहाल लखनऊ समेत मध्य और पूरी यूपी के अनेक हिस्सों में मानसूनी बारिश का सिलसिला जारी है। वहीं बात करें बीते 24 घंटों के दौरान मौसम का हाल कैसा रहा यूपी का, तो दोस्तों बीते 24 घंटों में जो है पूरी उत्तर प्रदेश के अधिकांश इलाकों में हल्की से लेकर सामान्य बारिश हुई, कहीं कहीं पर भारी बारिश भी रिकॉर्ड की गई है। वहीं पश्चिमी यूपी में कहीं कहीं पर गरज चमक के साथ ही हल्की बारिश हुई। इस अवधि में प्रदेश में सबसे अधिक सोलह सेंटीमीटर बारिश खीरी के धौरहरा में रिकॉर्ड की गई है। वहीं दोस्तों बात करें बिहार की, तो मौसम विज्ञान केंद्र पटना ने बिहार में अगले आने वाले 24 से 48 घंटों के लिए बहुत ही बड़ी चेतावनी जारी की है। मौसम विभाग ने राज्य के ज्यादातर हिस्सों में भारी बारिश और वज्रपात का हाई अलर्ट जारी कर दिया है। इस दौरान लोगों को सावधानी बरतने की भी सलाह दी गई है। मौसम विभाग ने अपने अलर्ट में बताया है कि मौसम की वर्तमान गतिविधि एवं संख्यात्मक मौसम मॉडल के आकलन के अनुसार राज्य के अधिकांश जिलों में कहीं कहीं पर वज्रपात के साथ ही भारी वर्षा तथा राज्य के उत्तरी भाग के जिलों और गंगा नदी से सटे जिलों में कहीं कहीं पर भारी से अति भारी जो है वर्षा रिकॉर्ड होने की प्रबल संभावनाएं जताई गई है अगले आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान। वहीं मौसम विभाग ने अपने अलर्ट में आगे बताया है कि इसके कारण जान माल की हानि होने के साथ ही निचले स्तरों में जल जमाव, यातायात बाधित, बिजली सेवा एवं नदी के जल स्तर में बढ़ोतरी होने की भी पूरी पूरी संभावना है। नागरिकों को उचित सावधानी व सुरक्षा उपाय बरतने की सलाह दी जाती है। बिजली चमकने या गड़गड़ाटने की आवाज़ सुनाई देने के बाद किसानों और नागरिकों को पक्के घर में शरण देने की भी सलाह दी जाती है। वहीं दोस्तों, बिहार में गंडक नदी के तटवर्ती इलाकों में अगले तीन से चार दिनों तक भारी बारिश होने के पूरे पूरे आसार जताए गए हैं। भारी बारिश एवं वज्रपात के मद्देनजर मौसम विज्ञान केंद्र ने पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, सारण, सीवान एवं गोपालगंज के लिए रेड अलर्ट, हाई अलर्ट जारी कर दिया है। राज्य के शेष जिलों में भी फिलहाल अच्छी बारिश होने के आसार जताए गए हैं। इन जिलों के लिए ऑरेंज व येलो अलर्ट जारी किया गया है। रेड अलर्ट जारी होने का मतलब काफ़ी अधिक बारिश होना है। इससे बाढ़ जैसे हालात भी पैदा हो सकते हैं। जिन जिलों के लिए रेड अलर्ट जारी हुआ है वहाँ पहले भी काफ़ी बारिश होने की स्थिति से बिगड़नी शुरू हो गई है। सीमावर्ती जिलों के गाँव में बाढ़ का पानी आने लगा है। वहीं कल भी राज्य में जो है विभिन्न क्षेत्रों में अच्छी बारिश रिकॉर्ड की गई है। वहीं पटना मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार वर्तमान में राज्य में मानसून मेहरबान है। प्रदेश के उत्तरी भाग से लेकर बंगाल की खाड़ी तक मानसून के अनुकूलन वातावरण भी बना हुआ है। राजधानी में पिछले 36 घंटे में तैंतालीस एम एम बारिश रिकॉर्ड की गई है। वहीं जून में अब तक राजधानी में एक सौ ग्यारह पॉइंट दो एम एम बारिश रिकॉर्ड की गई है। सामान्यतः अब तक राजधानी में सत्तावन पॉइंट आठ एम एम बारिश होनी चाहिए थी। वहीं राज्य में सर्वाधिक बारिश पश्चिमी चंपारण में हुई है। वहां पर जून में जो है 80 एम एम बारिश सामान्यतः होनी चाहिए, लेकिन अब तक तीन सौ उनचालीस एम एम बारिश रिकॉर्ड की गई है। वहीं दोस्तों फटाफट से बात करें मध्य प्रदेश के मौसम की, तो दोस्तों मध्य प्रदेश के मौसम में बदलाव के साथ ही मानसून तेजी से आगे बढ़ रहा है। वर्तमान में झारखंड के साथ दक्षिणी मध्य प्रदेश में कम दबाव का क्षेत्र बना हुआ है। इसके चलते दो से तीन दिनों में भी मानसून के जबलपुर और इंदौर पहुंचने की संभावना है। पिछले 24 घंटों में भोपाल समेत गरज चमक के साथ ही और तेज हवाओं के साथ ही एक दर्जन से ज्यादा जिलों में झमाझम बारिश हुई है। मौसम विभाग ने बताया है कि आज और कल संभागों में जो है तकरीबन 10 संभागों में गरज चमक के साथ ही एक दर्जन जिलों में भारी बारिश होने की पूरी पूरी संभावना जताई गई है। मौसम विभाग ने बताया है कि अगले आने वाले 24 से 48 घंटों में मौसम विभाग ने भोपाल, इंदौर, उज्जैन, जबलपुर, ग्वालियर, चंबल, होशंगाबाद, शहडोल, रीवा और सागर संभागों के जिलों में गरज चमक के साथ ही कहीं कहीं पर भारी बारिश होने की संभावनाएं जताई गई है। इन संभागों के जिलों में बिजली चमकने और गिरने के साथ ही 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवा चलने के साथ ही येलो अलर्ट भी जारी कर दिया गया है। वहीं बालाघाट, मंडला, डिंडोरी, अनूपपुर, रायसेन, सीहोर, विदिशा, गुना, श्योपुर कला जिलों में भी भारी बारिश की पूरी पूरी संभावनाएं व्यक्त की गई है। वहीं मौसम विभाग की माने तो दक्षिणी मध्य प्रदेश में कम दबाव का क्षेत्र सक्रिय है और एक सिस्टम भी झारखंड में बना हुआ है। इन दोनों सिस्टमों के कारण ही अगले आने वाले 24 से 48 घंटों के बीच भारी बारिश होने की पूरी पूरी संभावनाएं व्यक्त की गई है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर से बताइएगा और इस वीडियो को लाइक शेयर करके इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।